चट पूजा भारत में सबसे लोग प्रियों तेवारों में से एक है, लेकिन फिर भी मनाने वालों के अलावा बहुत कम लोग इस अनोखे तेवारों के बारे में पोचित समझ रखते हैं, इसे लिए वेड़ा मेने, क्योंकि इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं चट काल में एक बार नहीं, बलकि दो बार मनाया जाता है, एक बार कार्तिक महिने में और दूसरी बार चैत्र के महिने में 2. ये तिवार चार दिनों तक चलता है और हर दिन के अलग-अलग रिती रिवास है 3. छट पूजा में सूर्य देप की पूजा की जाती है 4. ये भारत के सबसे पुराने तिवारों में से एक है कई सूत्रों का दावा है कि छट पूजा पहली वार वैदिक काल में शुरू हुई थी जब सूर्य देप की लोग पियता अब की तुलना में बहुत ही जादा थी और तो और ये एक मात्र ऐसा तिवार गो सकता है जो सीदे वेदों से आया गुआ है और अब भी मनाया जाता है 5. चट में सूर्य के इलावा उनके छोती बहन चटी मैया को भी समान रूप से पूजा जाता है उन्हें मा कात्रेयनी के नाम से भी जाना जाता है और देवी पार्वती का छटा रूप मना जाता है 6. हिंदू धर्म के जादा तर रिती रिवाजों में पुरोहितों की आवश्यक्ता होती है पर छट पूजा में ऐसी कोई वीधी नहीं है इसके सारे रिती रिवाज बिना पुरोहितों के ही संपन होते है 7. तिवार के दोरान प्रसाद के रूप में हेकवा नामत एक सूखी मिठाई बनाई जाती है मेरी बात मानिए कभी एक बार जरूर ड्राई करके देखिए 8. ये वारत के सबसे इको फ्रेंडली तिवारों में से एक है क्योंकि इसमें इस्तिमाल की जानी वाली लगबख सभी सामगरिया बायो रिक्रेडेबल है और तो और तिवार के एक दिन पहले सरकों को अच्छी तरह से साफ किया जाता है या आपने हमारे इस वीडियो से कुछ नया सीखा फिर हमारे इस चैनल को सस्क्राइब करना ना भूले क्योंकि यहां आपको ऐसे ही और भी जानकरी पूर्ण वीडियो मिलेंगे